हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है क्रिकेट एक्सपर्ट। तो अभी हम बात करने वाले हैं पौंडीचेरी टी ट्वेंटी में होने वाले आज के आखिरी मुकाबले की। तीसरा मुकाबला है दिन का। तीन तीन क्यों कर रहे हैं, पहले दो दो कर रहे थे भैया, अब तीन तीन आप कैसे कर सकते हो? तीन तीन इसलिए कर रहे हैं, मैचेस हो रहे हैं रीशेड्यूल, जितने भी अबंडन हुए ना सारे के सारे रीशेड्यूल करवा दिए Dream11 ने, और सारे के सारे होंगे देखना। अब कोई ऐसा मुकाबला नहीं है जो अबंडन होगा, तो वही वाली बात है, आ, आपको सारे के सारे मैचेस होते हुए दिखेंगे। अपडेटेड टीम आपको telegram पर मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पैंथर्स आज एक मुकाबला खेल कर आ रहे हैं, वो ये मुकाबला हार कर आ रहे हैं। बुल्स की अगर मैं बात करूं, कल एक मुकाबला खेला था, कल वो वाला मुकाबला बुल्स हार कर आ रही है। दोनों टीम्स की रीसेंट परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया नहीं रही है, पर आप देखोगे पैंथर्स और बुल्स, आपको सारी डिटेल बताऊंगा, कितने कितने मैचेस कितने कितने खेले हैं, कितने रन से हारी है या कितने रन से जीती हैं टीम्स, तो वो सारी की सारी डिटेल अभी आपको यहाँ पर पता लग जाएगी। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। ग्रैंड लीग्स की टीम भी आपको वहीं पर मिलेंगी। तो अभी जो हम यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेंगे, पहले डिटेल डिस्कस करेंगे, फिर हम टीम डिस्कस करेंगे, उसके बाद जो है आपको जब टॉस आ जाएगा तो फाइनल टीम आपको telegram पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। सबसे पहले वेदर रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो अगर आप देखोगे भैया रेन के बहुत ज़्यादा कम चांसेस हैं, मतलब लाइट रेनफॉल के चांसेस हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको पचास से साठ परसेंट परसेप्शन चांसेस हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ मतलब क्लाउडी ज़्यादा है, पर हाँ रेन के चांसेस नहीं है। अब यहाँ पर ह्यूमिडिटी अगर आप देखोगे तो भैया ह्यूमिडिटी तो बहुत ज़्यादा है, और यहाँ पर अगर आप टेम्परेचर की बात करोगे तो 26 डिग्री टेम्परेचर आपके पास है। यहाँ आपके पास pitch report थोड़ी सी स्लो आ रही है अब, क्योंकि पहले क्या था, पहले रेन नहीं थी, स्टार्टिंग जब हुई थी टूर्नामेंट की रेन के बहुत कम चांसेस हुआ करते थे, तो वहाँ पर पिच बहुत बढ़िया कर रही थी, पर अब बारिश की वजह से पिच हो चुकी है स्लो, मतलब डैम्पनेस आ जाती है पिच में, वो बॉल पकड़ लेती है पिच, तो उस वजह से बैट्समैन इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर की अगर आप बात करो 121 रन है, जो लास्ट पाँच मुकाबले हुए हैं। रिकॉर्ड ऑफ चेजिंग अगर आप देखोगे तीन बार चेस करते हुए टीम जीती है, दो बार यहाँ पर आ रही है, तो चेस करना <coughs> थोड़ा सा आसान है। अब पैंथर्स की अगर आप बात करो, तीन मुकाबले ये जीत कर आ रहे हैं, दो मुकाबले अपने हारे हैं, अपना पिछला मुकाबला और रिसेंट वाला मुकाबला था वो ये हार कर आ रहे हैं। बुल्स के खिलाफ पहला मुकाबला है इनका, ऐसा नहीं कि पहले खेल चुके हैं और अभी नहीं, तो बुल्स के खिलाफ इनका पहला मुकाबला है। यहाँ पर शार्क्स के खिलाफ इनके दो मुकाबले हो चुके हैं और शार्क्स के खिलाफ एक मुकाबला जीते हैं, एक मुकाबला हारे हैं। टाइगर्स के खिलाफ सात विकेट से मुकाबला हारे थे। फिर उसके बाद अगर आप देखो तो भैया आपके पास लायंस के खिलाफ आठ विकेट से मुकाबला जीते और टस्कर्स के खिलाफ पाँच रन से मुकाबला जीते। थोड़ा सा क्लोज क्लोज एनकाउंटर वाले मुकाबले भी जीते हैं, जैसे ये क्लोज एनकाउंटर वाला मुकाबला हारे, ये क्लोज एनकाउंटर वाला मुकाबला जीते। यहाँ पर शिवम सिंह आपके पास हैं, बैटिंग ऑर्डर चेंज हुआ है, पहले ही बता देता हूँ आपको मैं। शिवम सिंह नीचे आ रहा था, अब इससे ओपन करवाया गया है। डी सिंह, डी रोहित यहीं पर आ रहा है, मतलब ओपन ही कर रहा है। फिर उसके बाद एस गुरविंदर आपके पास है, चार विकेट दस रन, दो विकेट एक रन के साथ एक विकेट, जीरो रन के साथ एक विकेट। होगा, होगा क्या, आमिर जसीन ऊपर आ जाएगा, क्योंकि आमिर जसीन ऊपर ही आ रहा था, इसे पता नहीं नीचे क्यों कर दिया गया। पिछले मुकाबले में भी चवालीस रन मारे हैं। ऐसी सागर त्रिवेदी पिछले तीन मुकाबलों से बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। भूपेंद्र चौहान आपके पास है जीरो रन, फिर उसके बाद जी सैमुअल आपके पास है चौबीस रन के साथ एक रन। फिर उसके बाद अगर आप देखो भैया रघु शर्मा आपके पास है एक विकेट इसने चटकाई है अपने पिछले मुकाबले में। अरविंद राज ने दो विकेट चटकाई। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो भैया आपके पास ए विजयी हैं जिसने चार रन के साथ दो विकेट। अब आप कहोगे रन्स भी यहाँ तक बैटिंग आ गई थी भाई, क्योंकि अगर आप देखोगे ना ये पिछले से पिछला मुकाबला है इनने अभी तक पांच मुकाबले खेले हैं, उसमें तीन जीते हैं और दो हारे हैं। तो यहाँ पर ये इसका चौथा मुकाबला था, पांचवें मुकाबले में ना इसने बैटिंग मतलब बैटिंग आई नहीं, बॉलिंग में इसने कुछ करा नहीं। यहाँ पर अगर आप देखोगे आर विजयी तीन ओवर करवाए, पहले ओवर मतलब स्टार्टिंग में आप यही ओवर करवा रहा है, क्योंकि पिछले दो मुकाबलों से खेल रहा है, स्टार्टिंग में यही ओवर करवा रहा है, नहीं तो पहले अरविंद राज करवाता था स्टार्ट, फिर साथ ए अरविंद राज ही दे रहा है। जी गुरविंदर आपके पास एक बहुत बढ़िया परफॉर्मर। उसके बाद अगर मैं बात करूं बी चौहान एक ओवर करवाया, बी चौहान इतना कंसिस्टेंट नहीं है तो बी चौहान को आप ड्रॉप कर सकते हो। बी चौहान अगर आप देखोगे तो बॉलिंग ही करवाता है भूपेंद्र चौहान, बैटिंग तो इसके बहुत कम चांसेस है। ये लोअर मिडल ऑर्डर के लिए रखा हुआ है, जैसे हमारे पास आ, केदार जाधव हो गया, जैसे मतलब इंडियन टीम की मैं रेफरेंस के हिसाब से बोल रहा हूँ कि लोअर मिडल ऑर्डर वाले बैट्समैन हैं। रघु रघु शर्मा हो गया, एक ओवर इसने करवाया। रघु शर्मा आपको चार चार ओवर भी करवा कर दे रहा है। देखो चार ओवर यहाँ पर करवाए, चार ओवर यहाँ पर करवाए, तो यहाँ पर भी करवा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। डी रोहित कैप्टन है अपनी टीम का, आपको रन्स और विकेट दोनों ला के दे रहा है। ऐसे ही शिवम सिंह ने भी यहाँ पर एक ओवर करवाया, बढ़िया परफॉर्म करा, बॉलिंग भी आपको करवा के दे रहा है, बैटिंग भी आपको करवा के दे रहा है। बी सिंह की अगर मैं बात करूँ, तीन मुकाबले खेले, तीनों के तीनों मुकाबले हारे हैं। और यहाँ पर अगर आप देखो मुकाबले जो हैं वो बहुत ज़्यादा एवरेज से हारे हैं, ऐसा नहीं है कि कोई क्लोज एनकाउंटर रहा हो तो वो देख के चलो कि सामने वाली टीम के जीतने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। पैंथर्स के टीम मतलब हमारे पास हाँ जो पैंथर की टीम है उसके जीतने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। वी मुरीमुत्थु आपके पास है अट्ठारह रन के साथ एक विकेट, आठ रन और तेरह रन। पहले ओपन ये नहीं कर रहा था, पहले एस परमेश्वरम ओपन कर रहा था, फिर वी वेरीमुत्थु को करवा दिया गया भैया पिछले मुकाबले में। यहाँ पर हमारे पास जो ओपन कर रहा था ना वो टी सुरंगम कर रहा था ओपन। टी सुरंगन के साथ हमारे पास वी शंकर वी शशांक आया करता था। पहले मुकाबले में ये आया था एस परमेश्वरम, फिर दूसरे मुकाबले से वी शशांक आने लग पड़ा। पर अब देखो पिछले मुकाबले में इसकी बैटिंग ऑर्डर कितनी नीचे कर दी गई। फिर उसके बाद ए अरविंद राज आपके पास हैं, 51 रन इसने पिछले मुकाबले में मारे। उसके बाद ए गोविंदरन आपके पास है इकतीस रन। फिर उसके बाद अगर आप देखोगे एल विघ्नेश आपके पास है एक रन इसने मारा। उसके बाद टी सुरंगम आपके पास है अट्ठारह रन। फिर उसके बाद अगर आप देखो आशीष मतलब ए राजीव आपके पास है पंद्रह रन के साथ दो विकेट। उसके बाद ए प्रतिभन आपके पास है दो रन। फिर उसके बाद एस रोहन आपके पास है दो विकेट इसने झटकाई पिछले मुकाबले में, कंसिस्टेंसी से विकेट आपको झटका के दे रहा है। नीचे आओगे बॉलिंग डिपार्टमेंट देखोगे एसी प्रतिभन आपके पास है चार ओवर, ए राजीव आपके पास है चार ओवर, एस रोहन आपके पास है चार ओवर, अक्षय जैन आपके पास है चार ओवर और ए गोविंद्रन आपके पास है चार ओवर। तो ये देख के चलो चार चार ओवर, और ये कोई मतलब वैसे वाले प्लेयर्स नहीं लेकर आ रहे हैं कि अच्छा जो पार्ट टाइम बॉलर होते हैं, जो मेन बॉलर इनकी टीम में है जिन्हें मतलब बॉलिंग आती है वो ही बॉलिंग करवा रहे हैं। ऐसा नहीं कि भैया अगर आप पार्ट टाइम बॉलर हो तो आपसे भी एक आधा ओवर निकलवा लिया, ऐसा ये मतलब बुल्स की टीम नहीं कर रही है, जो एक ठीक बढ़िया स्ट्रेटेजी होती है। पर अगर आप नहीं जीत रहे हो मुकाबले तो आपको अपनी स्ट्रेटेजी चेंज करनी चाहिए, हो सकता है कोई नया प्लेयर आपको यहाँ पर बॉलिंग करवाता हुआ दिख जाए। तो यहाँ पर आपको हर एक प्लेयर के जो क्या अभी तक करा है टूर्नामेंट में वो आपको बता चुका हूँ। अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात डिस्कस कर लेते हैं। टीम की बात डिस्कस करने से पहले जिन भाइयों ने अभी तक Telegram Channel ज्वाइन नहीं करा है, Telegram Channel ज्वाइन कर लो। जिन भाइयों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करी है, चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है, दोनों काम कर लो, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर। ए राज आपके पास है और जी सैमुअल आपके पास है, दोनों प्लेयर्स बढ़िया हैं, दोनों लेकर जाना चाहते हो दोनों लेकर जा सकते हो। जी सैमुअल थोड़ा सा नीचे आ रहा है पर ए राज आपको ऊपर आकर दे रहा है, पिछले मुकाबले में ही फॉर्म पकड़ी है, फिफ्टी वन रन मार के गया है आपके लिए। फिर उसके बाद ये धैया भी आपके पास है, पर ये धैया के बहुत कम चांसेस हैं खेलने के, तो इसे अभी के लिए ड्रॉप ही है ये। ए जसीन आपके पास है, डी रोहित आपके पास है, मैं एस सिंह के साथ जा रहा हूँ, एक आप एक गोविंद राज के साथ भी जा सकते हो। ये गोविंद राज ऊपर आ रहा है वैसे बैटिंग करने के लिए, बढ़िया आपको बॉलिंग में भी कभी कभार बॉलिंग करवा सकता है। एस सिंह भी ने भी पिछले मुकाबले में बॉलिंग करवाई है, तो मैं एस सिंह के साथ ही जा रहा हूँ। आप देखो छः पाँच का रेशो बना सकते हो, बुल्स की टीम को भी आप पाँच प्लेयर्स दे सकते हो, तो वो ए पाँचवां प्लेयर जो होगा वो ए गोविंद राज ही होगा। टी सुरंगम एक प्लेयर है जिसे आप ट्राई कर सकते हो। मेरे हिसाब से अगर आप ए गोविंदराज और टी सुरंगम में देखोगे ना, तो मैं टी सुरंगम के साथ जाऊंगा क्योंकि ये ओपन कर सकता है दोबारा से। फिर यहाँ पर अगर आप देखो एस गो एस गुरविंदर सिंह आपके पास है, आर शर्मा आपके पास है, एस त्रिवेदी आपके पास है, वी मारूमुत्थु आपके पास है। चारों प्लेयर्स बढ़िया। ए प्रतिबंध रख रहे हो ग्रैंड लीग में रखना, एस परमेश्वरम रख रहे हो ग्रैंड लीग में रखना। नीचे आपके पास और कोई प्लेयर है नहीं, एस संजय शायद खेलेगा नहीं यहाँ पर भी, और कोई वी शशांक आपके पास है, ओपन कर रहा है बुल्स के लिए, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं, क्योंकि स्मॉल लीग में ट्राई करना रिस्की हो जाएगा क्योंकि इतना बढ़िया परफॉर्म कर नहीं रहा है। ए राजीव आपके पास है, ए अरविंद राज आपके पास है, एस रोहन आपके पास है, टी ए अबेश आपके पास है। चारों प्लेयर्स बढ़िया हैं। टी ए अबेश को भी ट्राई करना चाहते हो टी ए अबेश को भी ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर ए टुंडा पिछले दो मुकाबलों से नहीं खेला, एक मुकाबला खेला था उसमें दो विकेट इसने झटकाई। उसके बाद भी भूषण आपके पास है, ट्राई करना चाहते हो ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में नहीं।
नीचे और कोई प्लेयर बढ़िया है नहीं, तो ये आपके लिए जो फाइनल टीम, मतलब जो फाइनल टीम होगी वो तो आपको telegram पर ही मिलेगी, पर जो अभी के लिए टीम है जो आप सेट करके बैठ सकते हो। कैप्टनसी जो है ए राजीव को दे रखी है, वाइस कैप्टनसी दी रोहित। चेंज कर सकते हो, दोनों को स्वैप कर सकते हो, ए राजीव को वाइस कैप्टनसी और यहाँ पर डी रोहित को कैप्टनसी। ए राज आपके पास है, फिर उसके बाद ए जसीन आपके पास है, एस सिंह आपके पास है, वी मरीमुत्थु आपके पास है, एस गुरविंदर आपके पास है, आर शर्मा है, एस त्रिवेदी हैं। एस त्रिवेदी पिछले कुछ पिछले दो मुकाबलों से बढ़िया परफॉर्म कर रहा है। एस रोहन आपके पास है, अरविंद राज आपके पास है। पूरी की पूरी टीम आपके लिए स्मॉल लीग फेवरेबल टीम है। अपडेटेड टीम आपको telegram पे मिल जाएगी। यहाँ पर अगर आप दूसरी टीम की बात करो तो एक ग्रैंड लीग की टीम है, एस गुरविंदर आपके पास है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आर शर्मा आपके पास है, वाइस कैप्टन जी सैमुअल, फिर उसके बाद टी सुरंगम, ए जसीन, डी रोहित, फिर उसके बाद ए प्रतिभन, S Trivedi, A Rajiv, S Rohan और ए अरविंद राज। पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल है। अपडेटेड टीम telegram पे मिल जाएगी, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।